हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सबका Adda247 PCS के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और एक बार फिर मैं आप सबके सामने यहाँ पर उपस्थित हूँ। और जैसे कि आप लोग जानते हैं कि इतिहास की जो पहेलियाँ होती हैं उनके बारे में हम लोग यहाँ पर जानते हैं। और ये सेशन स्पेशली आप लोग जानते हैं कि 12 बजे हम लोग एनसीईआरटी की बात करते थे, लेकिन हाँ अभी कुछ क्लासेस जो है वो hcs यानी कि हरियाणा सिविल सर्विसेज का जो एग्जाम फरवरी में होने वाला है उसके लिए हम लोग यहाँ पर लेके आए हैं। तो आज भी जो क्लास है स्पेशली मैं आपके साथ में बात करूंगा कुछ टॉप एमसीक्यूज की, उन एमसीक्यूज को हम लोग यहाँ पर सॉल्व करेंगे। और ना सिर्फ एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे, उससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस आपसे एग्जाम में बन सकते हैं या जो भी उससे रिलेटेड इंफॉर्मेशन जो है उन सब को भी मैं आपके साथ में यहाँ पर शेयर करूंगा। सो एक बार जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं जल्दी से एक बार मुझे बता दीजिए क्या मेरी आवाज़ आपके पास में क्लियर पहुंच पा रही है या नहीं, आप लोग मुझे ठीक तरीके से सुन पा रहे हैं नहीं। अगर हाँ तो फिर इस सेशन को आप लोग को एक बार लाइक, शेयर और इसके साथ साथ में सब्सक्राइब जरूर करना है ताकि डेली आपके पास इस क्लास की नोटिफिकेशन जो है वो मेरे साथ में यहाँ पर पहुंचती रहे। मेरे साथ यहाँ पर भारती, रिंकी, चेतना, जिंदगी, रानी, ऐश्वर्या, स्वीटी, आप सबका बहुत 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 स्वागत है। तो बच्चों एक बार कंचन वेरी गुड आफ्टरनून, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। एक बार इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले आप लोग सेशन को लाइक जरूर कर दें सारे लोग, इसके साथ साथ में शेयर करें और सब्सक्राइब करें। जैसा कि हम लोग यहां पर एमसीक्यूज की बात कर लें, पेड क्लासेस की बात कर लें, एनसीईआरटी की बात कर लें, मतलब कोई भी ऐसा सेक्शन नहीं है जहां पर इतिहास में कुछ भी कमी आपके लिए रहती हो। ऐसा मैं पूरा प्रयास करता हूं, ऐसी मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आप लोग की पढ़ाई जो है वो निरंतर चलती रहे, ठीक है। और एक बार फिर मैं आप सबके सामने यहां पर उपस्थित हूं। तो चलिए इसी बात के साथ में, सर जी आप एनसीईआरटी नहीं कराएंगे अभी, आज नहीं होगी, कल से हम लोग फिर से एनसीईआरटी जो है चैप्टर 1 क्लास 7 जो है उसको स्टार्ट करेंगे, ठीक है। कंचन, शालिनी प्रणाम, खुश रहिए। चलिए तो सेशन को स्टार्ट करेंगे और सेशन को जब स्टार्ट करेंगे तो आप लोग जानते हैं कुछ इंपॉर्टेंट बातें, कुछ महत्वपूर्ण बातें मैं आपको बताता हूं। और उसी क्रम में सबसे पहली इंपॉर्टेंट बात जो है वो है adda247 की ऐप। अगर अभी तक भी आपने इस ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो आपके पास में एक बहुत शानदार अपॉर्चुनिटी है। इतने सारे फीचर्स जो यहां पर लिखे हुए हैं, जैसे कि current affair, subject wise quizzes, power capsule, videos, notes and articles, magazines, daily quizzes, current affair और प्रीमियम स्टडी मटेरियल। अगर अभी तक आपने इसको डाउनलोड नहीं किया है तो आप लोग अभी इसको डाउनलोड कर लें। इसको डाउनलोड करने की जो लिंक है वो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, ठीक है।
उसके अलावा एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बताना चाहता हूं, आज से Haryana civil services specially Kurukshetra batch, Uttar Pradesh के लिए स्पेशल हमारा लक्ष्य बैच और इसके साथ साथ में जल्दी ही फाउंडेशन बैच जो है वो हम लोग लॉन्च कर रहे हैं। और मैं आप लोगों से एक छोटी सी रिक्वेस्ट और यहां पर करना चाहूंगा। बात इतनी सी है कि जब हम इस फील्ड में आते हैं, चाहे आप यूपीएससी की फील्ड में हो, चाहे आप स्टेट PCS की फील्ड में हो, ये जो क्षेत्र है ये अनिश्चितताओं का क्षेत्र है, यानी कि अनसर्टेनिटी जो है वो हमेशा बनी ही रहती है। <coughs> तो इसके लिए मैं आप लोगों को ये बताना चाहता हूं कि रिसेंटली आईबी यानी कि इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है उसकी वैकेंसी आई हुई है, एसीआईओ। और मेरे खुद का एक दोस्त जो है वो आईबी में है, इसी पोस्ट पर है। वो रैंक सेम एज, मतलब थोड़ा बहुत डिफरेंस मान लो डीएसपी के रैंक की होती है, ज्यादा कुछ है नहीं, प्रीलिम्स है और उसके बाद में आपको रिटन टेस्ट जो है वो देना है, एग्जाम हो जाएगा आपका क्लियर। तो उसके लिए भी नया बैच जो है वो हम लोग यहां पर लॉन्च कर रहे हैं। मौका अच्छा है, शानदार मौका है आपके पास में। थोड़ा सा अगर हार्डवर्क कर लोगे तो एग्जाम जो है वो क्रैक हो जाएगा, ऐसा मुझे लगता है। तो अभी तक आप लोगों को कोई डाउट है, कोई क्वेरी है उसको लेके, तो आप लोग मेरे साथ डिस्कस कर लें, मुझसे बात कर लें और जल्दी ही बैच में एनरोल होके तैयारी जो है उसको स्टार्ट कर दें। अलग से कुछ भी नहीं पढ़ना है, अलग से आपको कुछ भी नहीं पढ़ना है, वही मैथ, रीजनिंग, इंग्लिश, जीएस जो है वही आपको पढ़ना है, लेकिन थोड़ा सा उसमें हार्डवर्क ज्यादा करना होगा क्योंकि लिखना भी है उसमें और लिखने की परीक्षा तो आपकी ये भी है, ठीक है। उसके अलावा बच्चों देखेंगे आप कुरुक्षेत्र बैच आज से ही लॉन्च है, उसके साथ साथ Lakshya batch, UKPSC RO RO, HPSC का फाउंडेशन बैच 6 दिसंबर से लॉन्च होने वाला है। बिहार, एमपी, आरपीएससी, जेकेपीएससी, यूपीपीएससी सारे फाउंडेशन बैचेस जो है वो आपको यहां पर मिलने वाले हैं। ये फाउंडेशन बैचेस 6 तारीख से लॉन्च होंगे, जीरो से स्टार्ट करूंगा मैं, पूरी यहां पर कोशिश करूंगा कि अगर आप लोग यहां पर मुझ पर विश्वास करते हैं, लगता है कि नहीं यार कुछ हो सकता है अब, तो फिर मैं आपको आमंत्रित करता हूं इन फाउंडेशन बैचेस में। 4 तारीख यानी कि आज से हरियाणा और यूपी दोनों के लिए लक्ष्य और कुरुक्षेत्र बैच जो है उनको भी लॉन्च कर दिया है। अगर आप चाहते हैं एक प्रीलिम्स ओरिएंटेड तैयारी करना तो आप लोग हमारे साथ यानी कि Adda247 PCS के साथ में जुड़ सकते हैं। चलिए, तो ये तो बातें हुई पूरी। अब आते हैं हम यहां पर महत्वपूर्ण इंपोर्टेंट क्वेश्चंस पर। तो चलिए, तो चलिए मेरे साथ में इस सफर को हम लोग स्टार्ट कर लेते हैं।
राहुल एन एस्पारेंट, प्रतिमा, वीरू सिंह, आप सबका बहुत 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 स्वागत है। ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण बात, इंपॉर्टेंट बात इतनी सी है कि जो चीजें मैं आपको पढ़ा रहा हूं, जो चीजें मैं आपको यहां पर बता रहा हूं, वो सारी की सारी आपको समझ में आ जानी चाहिए, और अगर नहीं समझ में आती है तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं, ठीक है। चलिए, आज की स्पेशल history class Deepesh sir के साथ। Thank you so much Shalini, thank you so much. पांच नवंबर वाले बैच में सारी क्लासेस कब स्टार्ट होंगी और सब्जेक्ट की भी? गरिमा, सारी क्लासेस जो है वो चल रही होंगी, मुझे ऐसा लगता है कि सारी क्लासेस जो है वो चल रही होंगी। और आप किस बैच की बात कर रही हैं ये भी आपको थोड़ा सा मुझे बताना पड़ेगा, क्योंकि बहुत सारे बैचेस होते हैं, बहुत सारी क्लासेस होती हैं। तो पहला अपना पूरा जो आइडेंटिफिकेशन जो है वो आपको मेरे साथ में यहाँ पर शेयर करना होगा। अभिषेक, जय श्री राम। चलो भाई, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। कह रहे हैं कि मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय जाता है, मुस्लिम लीग की स्थापना का श्रेय जो है वो किसको जाता है, ये आपसे पूछा गया है। हालांकि प्रश्न जो है वो बहुत ज्यादा सिंपल है, बहुत ज्यादा आसान है, लेकिन फिर भी आप लोग को यहां पर थोड़ी सी चीजें जो है वो यहां पर समझनी होंगी, इसको आपको जानना होगा। ऐसा मैं यहां पर क्यों कह रहा हूं उसका भी रीजन है, ठीक है। आइए जरा मेरे साथ। जब भी हम लोग यहां पर मुस्लिम लीग की बात करते हैं, मेरी बात को समझने की पहले कोशिश कीजिएगा ताकि आपको समझ में आ जाए। मुस्लिम लीग के जो बीज थे, जो बीज थे इनको बोया गया था 1905 में, 1905 में, जब बंगाल विभाजन किया गया था। और बंगाल विभाजन क्यों किया गया था ये कल भी हम लोग चर्चा कर चुके थे कि जो राष्ट्रवाद था, नेशनलिज्म तो था स्पेशली इन बंगाल, उसको डिस्ट्रॉय करने के लिए, उसको समाप्त करने के लिए, ठीक है। दो भाग किए गए, एक था आपका पश्चिम बंगाल और एक था आपका पूर्वी बंगाल। जो पूर्वी बंगाल था उसकी राजधानी थी ढाका, पश्चिम बंगाल जो था उसकी राजधानी थी कलकत्ता। यह हिंदू बाहुल्य क्षेत्र था और ये मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र था। दोनों को क्या कर दिया गया, अलग कर दिया गया। और जब इसको अलग किया गया तो कुछ मुस्लिम जो लोग थे वो ये चाहते थे कि हाँ अब यहां पर हमारे लिए भी एक इस प्रकार की पार्टी होनी चाहिए जैसे कि कांग्रेस काम करती है, क्योंकि उस टाइम पर कांग्रेस पर यह आरोप लगता था कि ये सिर्फ हिंदुओं की पार्टी है, ऐसा आरोप कांग्रेस पर लगता था। इसीलिए 1906, 1906 में यहां पर मुस्लिम लीग की स्थापना होती है और इसको श्रेय जाता है किसके पास, तो बच्चों आपको आंसर देना है, इसका श्रेय जाएगा यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सलीमुल्लाह खान और इसके साथ साथ में आगा खान, यानी कि C will be the correct answer, C यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को भी आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना है, इस बात की भी आपको जानकारी जो है वो होना चाहिए। मैंने आप सबके आंसर देख लिए थे, शुरू शुरू में आप लोगों ने सबने आंसर जो थे वो अपने गलत दिए थे, जो मुझे बिल्कुल भी अच्छा ही नहीं लगा। पहला प्रश्न ही आपने क्या कर लिया, पहले प्रश्न पे ही एकदम क्लीन बोल्ड। ऐसा नहीं होता क्रिकेट में, जब पहली बॉल डालते हैं उसी पे क्लीन बोल्ड हो जाते हो, और वही आज आपके साथ में हुआ। इतने आसान से प्रश्न को तुम गलत कर रहे हो यार, कैसे काम चलेगा।
यहां पर मोहम्मद अली जिन्ना जो तुम आंसर दे रहे हो, मोहम्मद अली जिन्ना जो है इन्होंने 1913, 1913 में इन्होंने ज्वाइन किया था मुस्लिम लीग को, तो ये तो पॉइंट हो ही नहीं सकता यहां पर, ठीक है। उसके साथ साथ में सर सैयद अहमद खान, जो सर सैयद अहमद खान जो है इनके द्वारा मैंने आपको बताया था अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी यानी कि मोहम्मद एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज जो था उसकी स्थापना की गई थी इन द ईयर 1875, 1875 में। तो ये कैसे इंक्लूड हो सकते हैं। उसके बाद आते हैं यहां पर खान अब्दुल गफ्फार खान, इनको क्या कहते हैं, इनको कहते हैं हम सीमांत गांधी, यानी कि इनको फ्रंटियर गांधी भी यहां पर कहा जाता है। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना। और सबसे महत्वपूर्ण बात, इंपोर्टेंट बात बच्चों यहां पर यह है कि इनके द्वारा लाल कुर्ती, लाल कुर्ती आंदोलन या फिर आप लोग ध्यान रखिए कि खुदाई खिदमतगार, खुदाई खिदमतगार जो है ऐसा संगठन यहां पर स्टार्ट किया गया था। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखेंगे। तो यहां पर बच्चों करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यही सी। मैंने सबका आंसर यहां पर देख लिया था और आप लोगों ने जी भर कर क्या कर दिया था, उसको गलत कर दिया था, जो अच्छी बात नहीं है, जो अच्छी बात नहीं है। तो बच्चों यहां पर करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहां पर सी, यानी कि सलीमुल्लाह खान और इसके साथ साथ में आगा खान। ध्यान रखिएगा कि जो चीजें मैं आपको बता रहा हूं इन सारी चीजों को आप लोग नोट डाउन जरूर करते जाइएगा। नोट डाउन करते जाएंगे तो आपके पास में वो इंफॉर्मेशन रहेगी जो आपके एग्जाम के लिए क्या है, बेनिफिशियल है। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखें। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत सिंपल, आज एकदम आसान प्रश्न आप सबके सामने मैंने यहां पर प्रस्तुत किए हैं ताकि आप लोग अपना कॉन्फिडेंस जो है वो बिल्डअप कर पाए। लेकिन तुमने तो कसम खा रखी है कि नहीं, हम होने ही नहीं देंगे, हम नहीं होने देंगे ऐसा बिल्कुल भी। हम लोग तो वही सोचते रहेंगे कि होगा या नहीं। जरा देखो और मुझे आंसर दो कि क्या इसका राइट आंसर, क्या इसका एग्जैक्ट आंसर जो है वो यहां पर हो जाएगा। फटाफट से मुझे बताओ। फिर से आ गए, फिर से देखो जल्दी जल्दी से फिर से सारे लोग क्या करने लगे, बी आंसर देने लगे। आओ मेरे साथ। अगर हम लोग बात करें यहां पर दिल्ली की गद्दी की, ठीक है, दिल्ली की गद्दी की बात की जा रही है बेटा, यानी कि यहां पर चर्चा की जा रही है दिल्ली सल्तनत की, ठीक है, दिल्ली सल्तनत की यहां पर चर्चा जो है वो की जा रही है। ये बात बिल्कुल सही है, इस बात को आप लोग को यहां पर ध्यान रखना होगा। दिल्ली सल्तनत जो है इसका टाइम पीरियड 1206 से स्टार्ट होता है और 1526 तक चलता है। ये बात आप लोग ध्यान रखना, लगभग 320 सालों तक दिल्ली सल्तनत जो है वो यहां पर शासन करती है। और इस दिल्ली सल्तनत पर सबसे पहले कौन आता है, गुलाम। गुलाम के बाद में कौन आते हैं, खिलजी। खिलजी के बाद में कौन आते हैं, तुगलक। तुगलक के बाद में कौन आते हैं, सैयद। सैयद के बाद में कौन आते हैं, लोदी। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना, इस बात की भी आपको जानकारी होनी चाहिए।
जब हम लोग बात करते हैं गुलाम वंश की, तो गुलाम वंश का जो टाइम पीरियड है वो 1206 से स्टार्ट होता है और 1290 तक चलता है, फ्रॉम 1206 टू 1290। यहीं पर जो स्टार्ट की जाती है दिल्ली सल्तनत की, वो किसके द्वारा की जाती है? तो आपको आंसर देना है कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। किसके द्वारा? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा इसकी स्थापना की जाती है। और इसी कुतुबुद्दीन ऐबक का जो दामाद होता है, जिसका नाम क्या होता है? जिसका नाम होता है इल्तुतमिश। क्या नाम होता है? इल्तुतमिश जो है इसका नाम होता है। और इसी इल्तुतमिश की क्या होती है? बेटी होती है, जिसका नाम क्या होता है? जिसका नाम होता है रजिया सुल्तान। रजिया सुल्तान जो दिल्ली की क्या होती है? पहली महिला शासिका होती है। इस बात को आप लोग ध्यान रखना। ऐबक का टाइम पीरियड स्टार्ट होता है 1206 से लेके 1210 तक। 1210 में इसकी क्या हो जाती है? मृत्यु हो जाती है। उसके बाद में इसका बेटा जो होता है वो भी यहां पर क्या बनता है? शासक बनता है, आराम शाह। लेकिन नहीं, उसके जीजाजी यानी कि इल्तुतमिश ने क्या कर दिया? मार दिया। और 1211 से लेके 1236 तक का जो टाइम पीरियड है वो किसका है? वो है यहां पर इल्तुतमिश का। इल्तुतमिश की मृत्यु होने के बाद में रुकुद्दीन जो होता है वो शासक बनता है। लेकिन यहां पर जो रजिया सुल्तान होती है वो दिल्ली की जनता से क्या मांगती है? न्याय मांगती है। क्योंकि इल्तुतमिश ये कह के गया था कि मेरा, मेरी बेटी जो है वो क्या बनेगी? अगली सुल्तान बनेगी। तो रजिया का जो टाइम पीरियड है वो है यहाँ पर 1236 से लेके 1240, 1236 से लेके 1240 जो है वो क्या है बच्चों, इसका टाइम पीरियड है। तो यहाँ पर परफेक्ट आंसर जो है वो क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा यहाँ पर रजिया सुल्तान। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखोगे। समझ में आई बात लोगों को या नहीं? जल्दी से मुझे बताओ। ठीक है, क्लियर? अच्छा चलो इस बात को भी मान लिया। अब जरा मेरी बात को समझने की कोशिश करना। ये तो भाई इस पॉइंट की बात हो गई, लेकिन अगर मान लीजिए हम लोग बात करें यहां पर चांद बीबी की, तो चांद बीबी कहां की शासक थी बेटा? आपको आंसर देना है, ये अहमदनगर की शासक थी, जिसको किसने हराया था? जिसको अकबर ने हराया था। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना, महत्वपूर्ण बात है। ठीक है, जीजाबाई की बात कर ले तो जीजाबाई कौन है? आप लोग जानते हैं शिवाजी की मां है, ये शिवाजी की मां है। इस बात को आप लोग ध्यान रखना। बेगम हजरत महल की बात कर ले तो ये कौन है? ये लखनऊ से थी, ये लखनऊ से थी, जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन में क्या किया था? विद्रोह किया था। जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन में क्या किया था? विद्रोह किया था, जिसे भी, जिसे कैंपबेल ने क्या कर दिया था? खत्म कर दिया था, इसको दबा दिया था। तो बच्चों यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा यहां पर बी। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना, इस बात की आपको जानकारी जो है वो होनी चाहिए। ठीक है, इस तरीके से जब आप किसी प्रश्न को तोड़ना सीख जाओगे, हर एक ऑप्शन में आपके पास में कुछ ऑप्शन होंगे, तो फिर मुझे, मुझे ऐसा लगता है कि आपकी तैयारी जो है वो एक मजबूत स्तर पर पहुंचेगी। और वही मैं चाहता हूं, वही मेरा उद्देश्य है, वही मेरा टारगेट है कि आपके पास इतना सारा डेटा हो कि जब भी कोई प्रश्न आपसे पूछा जाए तो आप कम से कम उसको बता सको कि नहीं ये तो हो ही नहीं सकता। इस बात को भी बच्चों आप लोग यहां पर ध्यान रखोगे। समझ में आ गई बात या नहीं? जल्दी से मुझे बताओ।
पॉइंट क्लियर है बच्चों? अच्छा, जो इंक्लूड करता जा रहा हूं चीजों को वो नोट डाउन करते जा रहे हो कि नहीं जा रहे हो, जल्दी बताओ मुझे। जो चीजें मैं आपको यहां पर इंक्लूड करता जा रहा हूं उनको लिखते जा रहे हो या नहीं, इस बात का भी जवाब देना मुझे जरा, जरूरी है वो। लिखते जा रहे हो, हो ना, ऐसा तो नहीं कि छोड़ दे रहे हो। ऑप्शन का ऑपरेशन, हाँ वही वाली बात है भाई, हमारे पास भी तो होना चाहिए ना। मैं तो आपको हमेशा बोलता हूं, आपके पास दस हजार क्वेश्चन जो है उनकी, उनका डेटा होना चाहिए। दस हजार क्वेश्चन आपके दिमाग में चहूं और घूमते रहना चाहिए, टेन थाउजेंड क्वेश्चन। ठीक है, चले आगे, अगले क्वेश्चन की बात कर लें। हाँ सर नोट कर रहे हैं, ठीक है, बहुत बढ़िया, वेल डन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो बेटा, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। ये तो गड़बड़ हो गई, प्रॉब्लम हो गई, ये तो कोई बात नहीं। महाराष्ट्र में गणपति उत्सव प्रारंभ करने का श्रेय किसको प्राप्त है? वल्लभ भाई पटेल, बाल गंगाधर तिलक, शिवाजी या फिर बिपिन चंद्र पॉल? आंसर दीजिए फटाफट से। सिंपल सा है वैसे तो, आसान सा है, कोई दिक्कत यहां पर नहीं आनी चाहिए। आराम से क्या दे दोगे आप लोग, आंसर दे दोगे। इस बात को मैं बहुत अच्छे तरीके से जानता हूं, बहुत अच्छे तरीके से मैं समझता हूं। आपको कोई भी दिक्कत, कोई परेशानी, कोई प्रॉब्लम जो है वो यहां पर नहीं आएगी, ऐसा मुझे लगता है। ठीक है, क्लियर। आओ जरा, अगर मान लीजिए हम लोग बात करें यहां पर गणपति उत्सव की, तो दो चीजें आपको यहां पर ध्यान रखनी होगी। बाल गंगाधर तिलक जो है, बाल गंगाधर तिलक जो है, ये स्पेशली कहा जाता है कि ये आर्यों से संबंधित, मतलब आर्यों से संबंधित इन्होंने किताब लिखी थी आर्किटेक्ट होम्स, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। गीता रहस्य इनके द्वारा लिखी गई थी। मराठा और केसरी ये दोनों समाचार पत्र जो थे वो भी इनके द्वारा जारी किए गए थे। और यही वो व्यक्ति हैं जिन्हें भारतीय अशांति का क्या कहा जाता है, जनक कहा, कहा जाता है। इस बात को भी आप लोग ध्यान रखना। तो यहां पर करेक्ट आंसर बेटा क्या हो जाएगा गणपति उत्सव में, right answer will be B. और इसका उद्देश्य क्या था, अगर मान लो आपसे पूछा जाए कि उद्देश्य क्या था, टारगेट क्या था, तो आप क्या बोलोगे? इसका उद्देश्य यहां पर यह था कि भाई जो हिंदू सोसाइटी है उसको क्या किया जाए, उसको कलेक्ट किया जाए। ठीक है, जैसे कि पहले क्या होता था, वर्ण व्यवस्था थी, जाति व्यवस्था थी, लोग एक दूसरे से दूर रखते थे, छुआछूत होती थी। तो यहां पर इन उत्सवों में क्या होगा, सबको साथ में शामिल किया जाएगा, इंक्लूड किया जाएगा। और जब उनको शामिल किया जाएगा तो जो उनका संदेश है, जो उनका मैसेज है, उसको लोगों तक पहुंचाया जाएगा। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखेंगे, इस बात की भी आपको जानकारी जो है वो होना चाहिए। ठीक है, आइए जरा मेरे साथ। लेकिन आप लोग जानते हैं, हम लोग हर एक क्वेश्चन को हम लोग यहां पर देख रहे हैं। जल्दी से फटाफट से बात कर लें वल्लभ भाई पटेल की। वल्लभ भाई पटेल जिन्हें unity man of India, unity man of India यानी कि भारत का एकता पुरुष कहा जाता है। ठीक है, इसके साथ साथ में, इसके साथ साथ में इनको बिस्मार्क ऑफ इंडिया, बिस्मार्क ऑफ इंडिया भी कहा जाता है, इस बात को जानते हैं आप लोग। आयरन मैन इनको कहा जाता है, इस बात को भी आप लोग जानते हैं, इस बात की भी आपको जानकारी है, ठीक है। ये तो इंपॉर्टेंट पॉइंट हो गया। सवाल यह है कि ये जो उपाधि है सरदार, सरदार की उपाधि इनको कहां से मिली थी? तो सरदार की उपाधि इनको मिली थी बेटा जो, जो बारदोली आंदोलन था 1928 का, वहां पर जो वहां की महिलाएं थी उन्होंने इनको क्या दी थी? सरदार की उपाधि दी थी। इस बात को आप लोग ध्यान रखना, ठीक है। इसके अलावा गांधी जी से हो सकता है कि पूछा जाए पहली मुलाकात इनकी कब हुई थी, तो गांधी जी से सरदार वल्लभ भाई पटेल की पहली मुलाकात जो थी वो 1918, 1918 में जो खेड़ा आंदोलन चल रहा था ना, खेड़ा आंदोलन, वहीं पर उनकी मुलाकात हुई थी। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना। ध्यान रखिएगा कि ये देश के पहले गृह मंत्री थे, ये भी आपसे पूछा जा सकता है। और इसके साथ साथ में ये देश के पहले उप प्रधानमंत्री भी थे, यानी कि फर्स्ट वाइस बोल सकते हैं कि डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर जो थे उनका नाम क्या था? उनका नाम था वल्लभ भाई पटेल। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना। सबसे इंपॉर्टेंट बात बच्चों यहां पर क्या है, 1931, 1931 का जो कराची अधिवेशन हुआ था उसकी अध्यक्षता किसने की थी? वल्लभ भाई पटेल ने। इस बात को आप लोग ध्यान रखना। और यही जो कराची अधिवेशन है यहीं पर सबसे पहले फंडामेंटल राइट्स जो थे यानी कि मूल अधिकार जो थे उनकी बात की गई थी, उनकी चर्चा यहां पर की गई थी। इस बात को भी आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना है, इस बात की भी आपको जानकारी जो है वो होनी चाहिए। समझ में आ रहा है? समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा? जल्दी से मुझे बताओ। सारी चीजें परफेक्ट हैं, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई परेशानी तो नहीं है ना? ठीक है बात। चलो आगे चलते हैं। शिवाजी की बात कर ले बेटा, तो शिवाजी स्पेशली भारत में जो मराठा साम्राज्य है उसका संस्थापक, उनके उसके संस्थापक थे। हम लोग इसको जानते हैं। शिवनेर का दुर्ग बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दो बार सूरत को लूटा इन्होंने, स्पेशली जो मुगल काल का एक महत्वपूर्ण शहर हुआ करता था। और इसके साथ साथ में अफजल खान जो था उसकी भी क्या करती, हत्या कर दी थी बाघ नख से। इस बात को आप लोग जानते हैं। विपिन चंद पॉल की बात कर ले तो विपिन चंद पाल जो है लाल बाल पाल, यानी कि जो गरम दल के मेन लीडर थे उनमें से एक थे हमारे कौन, विपिन चंद पाल। इस बात को भी आप लोग को यहां पर ध्यान रखना है। अगर सब लोगों को चीजें समझ में आ रही तो एक बार चैट बॉक्स को <coughs> एक बार चैट बॉक्स को क्या कर दिया जाए, लाल कर दिया जाए सब लोग के द्वारा। अर्चना त्रिपाठी नमस्कार, प्रणाम, खुश रहिए। अथर्वी मराठा साम्राज्य के संस्थापक, बहुत दिनों बाद आज क्लास में आना हुआ है। Shikha Singh okay well done. चलो आगे चलते हैं, जरा नेक्स्ट प्रश्न को देख लेते हैं। अगला प्रश्न जो है वो आपसे यहां पर क्या कहता है। लो भाई, पूछा गया है आपसे लोधी वंश का संस्थापक कौन था? लोधी वंश का संस्थापक कौन था ये आपको यहां पर बताना है। तो जरा देखो और मुझे बताओ कि कौन था यहां पर लोधी वंश का संस्थापक।
सोच समझ के आंसर देना, गलत तो बिल्कुल कर ही मत देना, नहीं तो फिर क्या हो जाएगी, गड़बड़ हो जाएगी। क्या हो जाएगी बच्चा, गड़बड़ हो जाएगी। ठीक है, आओ जरा मेरे साथ। जी हाँ, बहुत बहुत धन्यवाद Veeru Singh, Abhishek, Archana, Sonali, very good afternoon, Jayaprakash, Abhishek and aspirant. Shalini ने बोला है सी। आइए जरा मेरे साथ देख लेते हैं। अगर मान लीजिए हम लोग बात कर ले यहां पर लोदी वंश की, तो लोदी वंश जो है ये दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश था। पहली बात तो बेटा यही जान जाओ, ये कौन था, ये दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश था, ये आपसे पूछा जा सकता है, जिसकी स्थापना 1451 में हुई थी और 1526 तक ये चलता है, 1451 से लेके 1526 तक चलता है। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना। यहीं पर इस लोदी वंश का संस्थापक कौन था बेटा, तो आपको आंसर देना है बहलोल लोदी। कौन था ये, बहलोल लोदी। इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है। और दूसरी इंपॉर्टेंट बात बेटा पता है क्या है यहां पर, कि ये दिल्ली सल्तनत के पहले अफगान शासक थे। दिल्ली सल्तनत के पहले अफगान शासक थे, इस बात को भी आप लोग को ध्यान रखना है। ये भी आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। जब ये सुल्तान बना तो इसने ने बहलोली सिक्के चलाए थे। क्या चलाए थे बच्चों, बहलोली सिक्के जो थे उनका प्रचलन इसने प्रारंभ करवाया था। इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना। इसके साथ साथ में अगर हम बात करें यहां पर सिकंदर लोदी, तो सिकंदर लोदी गजे सिकंदरी जो था उसके तहत इसने एक पैमाना जो था उसको भी जारी किया था। और सबसे इंपॉर्टेंट बात 1504, 1504 में इसने क्या किया बेटा, आगरा शहर जो था, आगरा शहर जो था उसकी क्या की थी, उसकी यहां पर स्थापना की हुई थी। उसको भी किसके द्वारा, तो आपको आंसर देना है यहां पर सिकंदर लोदी के द्वारा। और अगर हम लोग बात करें यहां पर इब्राहिम लोदी की, तो इब्राहिम लोदी दिल्ली सल्तनत का पहला और अंतिम शासक था जिसकी मृत्यु कहां पर हुई थी, जिसकी मृत्यु युद्ध में हुई थी। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना, इस बात की भी आपको जानकारी होनी चाहिए, ये बात भी आपको जो है वो पता होना चाहिए। समझ में आई बात या नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। सर मेरा नाम क्यों नहीं बोलते हैं आप क्या? पुष्पेंद्र कुमार ऑफिशियल, मैंने अभी देखा है तो बोल तो दिया मेरे भाई। इमरान खान, गुलाम खिलजी, तुगलक, सैयद लोधी, बहुत बढ़िया, वेल डन। 1504 में आगरा शहर की स्थापना, हाँ बिल्कुल सही। पानीपत का जो प्रथम युद्ध था, इस प्रथम युद्ध में क्या कर दिया गया था, इसको मार दिया गया था। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखेंगे। कविता राधे राधे, राधे राधे, ठीक है, बात क्लियर छे के नहीं? खबर पड़ गई तुमने, जल्दी बोल दो, मगज में आ गया? हाँ, समझ में और इसके साथ साथ मगज में दोनों जगह आना चाहिए, तभी तो, तभी तो एग्जाम में हम क्या करेंगे, मेहनत करेंगे। क्या करेंगे, मेहनत करेंगे। चलिए अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं बच्चों। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात हम लोग यहां पर करने वाले हैं।
सुनो जरा, दोहरी शासन नीति को किसने समाप्त किया था? Lord Mountbatten, Lord Curzon, Lord Canning या लॉर्ड रिपन? आंसर दीजिए फटाफट से, क्या यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा? Who ended the dual government policy, ये आपको आंसर देना है। सोच समझ के आंसर दीजिएगा और नहीं तो कहानी जो है वो क्या हो जाएगी, गलत। <coughs> यार ये क्या हो रहा है, नहीं तो कहानी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, ध्यान रखें इस बात का। फटाफट से मुझे बताओ। यार सर नुस्खा नहीं दिया क्या कोई आपको? सी, चलो आओ मेरे साथ। ललिता वेरी गुड आफ्टरनून। सुनो जरा बेटा, देखो हम लोग बात करेंगे यहाँ पर दोहरी शासन नीति। देखो डुअल गवर्नमेंट पॉलिसी की यहाँ पर बात की जा रही है और ये डुअल गवर्नमेंट पॉलिसी जो है ये स्पेशली एक एक्ट के द्वारा इसको क्या किया गया था, समाप्त किया गया था। देखो दोनों चीजें डिफरेंट है, आप लोग ध्यान रखना, कंफ्यूज मत हो जाना। एक तो यहां पर कंडीशन बनी थी कौन सी, बंगाल वाली, क्योंकि बंगाल में भी क्या था, द्वैत शासन था ना। बंगाल में भी क्या था बच्चों, द्वैत शासन था, इस बात को आप लोग जानते हैं। तो बंगाल में जो द्वैत शासन था, इस बात को आप लोग ध्यान रखना, इसको समाप्त किसने किया था, इसको समाप्त किया था वॉरेन हेस्टिंग्स ने। किसने किया था? वॉरेन हेस्टिंग्स ने। लेकिन यहां पर कंपनी की जो पॉलिसीज जो थी, जैसे कि board of control, board of director जो थे, है ना, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर, उन सबको क्या कर दिया गया, उन सबको यहां पर समाप्त कर दिया गया एक एक्ट के द्वारा, यानी कि एक अधिनियम के द्वारा। और वो अधिनियम कौन सा था? अधिनियम था वो अठारह सौ अट्ठावन का, 1858 का एक्ट जो था, उसके तहत कंपनी को क्या कर दिया गया था, कंपनी की पावर को छीनकर, और छीनकर कहां पहुंचा दिया गया, तो आपको आंसर देना है कि कंपनी को पावर को छीनकर किसको दे दिया बेटा, ब्रिटिश ताज या ब्रिटिश क्राउन को यहां पर सौंप दिया गया था। और अगर मान लीजिए ऐसे प्रश्न की हम लोग यहां पर बात करें तो बहुत सिंपल सा आंसर हमारे पास में आ जाता है, वो आता है कौन सा, लॉर्ड कैनिंग। क्योंकि आपसे यहां पर एग्जाम में प्रश्न और भी बन सकते हैं, और वो क्या होता है, वो होता है यहां पर कि भारत का पहला वायसराय, भारत का पहला वायसराय कौन था, तो आप लोग यहाँ पर क्या बताएंगे? भारत का पहला वायसराय लॉर्ड कैनिंग ही था, जिसको अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट के द्वारा क्या किया गया था, फॉर्म किया गया था। और इस अठारह सौ अट्ठावन के एक्ट के द्वारा इसके साथ साथ में एक नई पोस्ट भी और उसको भी बनाया गया, जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था सेक्रेटरी ऑफ स्टेट। ठीक है, क्या नाम था? सेक्रेटरी ऑफ स्टेट, यानी कि जो राज्य सचिव का पद था, जो राज्य सचिव का पद था उसका क्या किया गया था, सृजन किया गया था, जो इंग्लैंड में रहता था। पैसा कहां से जाएगा? पैसा जाएगा भारत से, और इसकी हेल्प के लिए पंद्रह लोगों को भी साथ में शामिल किया गया था, fifteen members who assisted secretary of state. इस बात को भी आप लोग यहां पर ध्यान रखना। तो करेक्ट आंसर बच्चों यहां पर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा यहां पर सी। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना। मैंने फिर बता दिया आपको कि there is a huge huge difference between Bengal dual government और इंडिया की डुअल गवर्नमेंट, दोनों में अंतर है, इस बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। ठीक है, उसके बाद बात कर लेते हैं यहां पर लॉर्ड माउंटबेटन की। लॉर्ड माउंटबेटन जो है बेटा ध्यान रखना, ये भारत के अंतिम वायसराय हैं। भारत के मतलब ये कहा जा सकता है कि आजादी के समय यही थे लॉर्ड माउंटबेटन, और ये स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल भी हैं। ये स्वतंत्र भारत के पहले गवर्नर जनरल भी हैं, इस बात को भी आप लोग ध्यान रखना। इनके द्वारा एक प्लान लाया गया था जिसको हम क्या कहते हैं, जिसको हम कहते हैं माउंटबेटन प्लान। क्या कहते हैं? माउंटबेटन प्लान या माउंटबेटन योजना कही जाती है। और ये कब जारी की गई थी ये आप लोग मुझे कमेंट के माध्यम से बताएंगे। फटाफट से मुझे बताओ कि जो माउंटबेटन प्लान जो था या माउंटबेटन योजना जो थी वो किस डेट को जारी की गई थी, ये कमेंट करके आप लोग मुझे आंसर देंगे। ठीक है, लॉर्ड कर्जन की बात कर लें बेटा, बहुत सिंपल है, कई बार चर्चा कर चुके हैं। बंगाल का विभाजन ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसी टाइम पर स्वदेशी आंदोलन, इस बात को भी आप लोग को यहां पर ध्यान रखना होगा। इसी टाइम पर जो शब्द था उसका नाम क्या था, बहिष्कार, यानी कि बॉयकॉट जो था उसका भी यहां पर क्या किया गया था, इंप्लीमेंट किया गया था। और लॉर्ड रिपन को तो हम पिछले दस सालों से पढ़ रहे हैं, इनके द्वारा अठारह सौ इक्यासी में प्रथम कारखाना अधिनियम, इसी टाइम पर पहली जो दशकीय जनगणना होती है उसको भी स्टार्ट किया गया था, ये भी आपको यहां पर ध्यान रखना होगा। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट जो था उसको भी क्या कर दिया गया था, उसको समाप्त कर दिया गया था। जल्दी से फटाफट से आंसर दो कि क्या इसका राइट आंसर, एग्जैक्ट आंसर, सही आंसर जो है वो यहां पर हो जाएगा। बिल्कुल बात सही है, बहुत बढ़िया, वेल डन। तो यहां पर करेक्ट आंसर क्या होगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा बेटा यहां पर तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस, तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस जो है वो यहां पर क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ये बात बिल्कुल परफेक्ट है। और ध्यान रखिएगा बेटा कि इस माउंटबेटन प्लान को डिकी प्लान भी कहते हैं, डिकी योजना भी इसको कहा जाता है। क्यों? क्योंकि माउंटबेटन का निकनेम क्या था, डिकी। ठीक है, तो ये भी अगर मान लो आपसे पूछा जाए तो कंफ्यूज ना होइएगा, तुरंत टिक कीजिएगा, तुरंत उस पर गोला जो है वो अपना भर देना है और उससे आपको पीछे नहीं हटना है। समझ में आ गई बात सब लोगों को या नहीं? जल्दी से एक बार मुझे बता दो, फटाफट से, फटाफट से मुझे बता दो जल्दी से, अच्छे बच्चों की तरह। तीन जून उन्नीस सौ सैंतालीस, हाँ ठीक है। ठीक है बच्चों, लॉर्ड कैनिंग आपको यहां पर ध्यान रखना होगा, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है। सुनो जरा, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन कब की गई थी? मतलब भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत इसमें रह गया तो मैं लिख देता हूं ना, आंदोलन की शुरुआत कब की गई थी, शुरुआत कब की गई थी ये आपसे पूछा गया है। तो बहुत सिंपल प्रश्न है, तो बहुत आसान प्रश्न, लेकिन फिर भी आपको इससे भी रिलेटेड बहुत सारी चीजें जो हैं वो यहां पर सीखनी होंगी, क्योंकि मैं हमेशा आपसे बोलता हूं, मैं हमेशा आपसे बोलता हूं कि हम ये बात बिल्कुल मानते नहीं है कि मैं यहां पर आपको जो बता रहा हूं यही एग्जाम में आएगा, लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात, इंपॉर्टेंट बात यहां पर यह है कि हम उस प्रश्न को इतना तोड़ मरोड़ के एकदम फेंक देते हैं। डीएनए, आरएनए है ना, ऑपरेशन, सर्जरी, जितना कुछ होता है वो सब कुछ हम लोग यहाँ पर क्या करते हैं, उसको करने की कोशिश करते हैं ताकि आपको सारे पॉइंट जो हैं वो यहाँ पर इजीली समझ में आ जाए, सब कुछ आपको क्या हो जाए, पता चल जाए। ठीक है, सुनो जरा मेरा, अगर बेटा हम लोग बात करें यहाँ पर भारत छोड़ो आंदोलन की, तो आंदोलन का मतलब क्या होता है, जहां पर लोग पार्टिसिपेट करेंगे, यानी कि ये क्या था, ये जन आंदोलन था, इस बात को आप लोग जानते हैं, मास मूवमेंट था, इसमें तो कोई दिक्कत है नहीं है। भारत छोड़ो यानी क्विट इंडिया, लेकिन ये एक नारा भी था, एक ये क्या था बेटा, नारा भी था, जिसको किसके द्वारा दिया गया था, जिसको यहां पर यूसुफ मेहर अली के द्वारा दिया गया था। और भारत छोड़ो मूवमेंट जो स्टार्ट किया था वो किसने किया था, वो किया था यहां पर महात्मा गांधी ने। सवाल यह आता है कि क्यों किया था, जरूरत क्या पड़ी? वो जरूरत पड़ने का मेन कारण था यहां पर 1942 में आया हुआ क्या, क्रिप्स मिशन। क्रिप्स मिशन यहां पर आया था हमसे बात करने के लिए, और ये क्या कहने लगा, ये यहां पर कहने लगा कि हमको अभी हमारा सपोर्ट करो, जब हम युद्ध जीत जाएंगे उसके बाद में आपके लिए संविधान सभा बना देंगे। तो यहां पर गांधी जी यानी कि कांग्रेस और मुस्लिम लीग दोनों ही क्या कर दी, दोनों ने इससे मना कर दी कि चलो हटो, कोई बात नहीं, यहां पर ध्यान रखिएगा इस बात का। और इसी के विरोध में, क्योंकि गांधी जी ने इस क्रिप्स मिशन को क्या कहा था, इस क्रिप्स मिशन को कहा था a post dated cheque of crumbling bank, that is डूबते हुए बैंक का आगे की तारीख का चेक जो था वो इसको कहा था। इस बात को आप लोग ध्यान रखना। और इसी के विरोध में यहां पर स्टार्ट किया गया था क्या, भारत छोड़ो आंदोलन। ध्यान रखना बेटा, ये जो भारत छोड़ो आंदोलन है इसको आप दूसरे और भी नाम से जानते हो, जिसको क्या कहते हैं, जिसको अगस्त क्रांति यहां पर कहा जाता है, जिसको क्या कहते हैं, अगस्त क्रांति यहां पर कहा जाता है। इस भारत छोड़ो आंदोलन को एआईसीसी, एआईसीसी का मतलब क्या होता है, All India Congress Committee, All India Congress Committee के द्वारा 8 अगस्त 1942 को क्या कर दिया गया था, इसको पारित कर दिया गया था कि भाई हाँ, हम लोग को यहां पर क्या करना है, इसको स्टार्ट करना है। और 9 अगस्त 1942, 9 अगस्त 1942 को ये जो भारत छोड़ो आंदोलन था इसको स्टार्ट किया गया, लेकिन अंग्रेजों ने यहाँ पर दमन की नीति जो थी उसको अपनाया और उस नीति के कारण एक ऑपरेशन चला जिसका नाम क्या था, जिसका नाम था यहाँ पर ऑपरेशन जीरो आर। और इस ऑपरेशन जीरो आर के तहत जितने भी यहाँ पर प्रमुख नेता थे उन सबको क्या कर लिया गया, उन सबको यहाँ पर गिरफ्तार कर लिया। हालांकि अंग्रेजों ने इनको तो गिरफ्तार कर लिया था, लेकिन उसके बावजूद भी भारत के कई सारे क्षेत्रों में लोगों ने विरोध कर दिया और कई जगह अपनी सरकारें जो थी उनको क्या कर लिया था, स्थापित कर लिया था। भारत के इतिहास में अगर हम बात करें यहाँ पर भारत छोड़ो आंदोलन, तो एक बहुत गहरी अमिट छाप जो है वो यहाँ पर भारत के इतिहास में छोड़ी है महात्मा गांधी के इस क्विट इंडिया मूवमेंट पर। समझ में आई सब लोगों को बात या नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। समझ में बात आई या नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। डू और डाई, हाँ, करो या मरो का नारा जो था वो गांधी जी ने यहीं पर दिया था। बच्चों यहां तक की बात क्लियर है सब लोगों को? कोई समस्या, कोई प्रॉब्लम, कोई दिक्कत तो नहीं है किसी को भी? अगर नहीं है तो फिर बताओ। अच्छा देखो, हालांकि होने के तो एक प्रश्न है, होने को केवल क्या है, एक प्रश्न है, लेकिन उसके बावजूद भी अपन ने क्या कर लिया, उसको पूरा खोल के रख दिया कि लो भाई अब बता लो कहां से पूछ लोगे, क्या पूछोगे, उद्देश्य पूछोगे, टारगेट पूछोगे, मैं हूं, मैं दूंगा तुमको आंसर, क्या दिक्कत है यहां पर। ठीक है, क्लियर है कि नहीं, जल्दी से बोलो। तो 1942 यहां पर क्या हो जाएगा बेटा, राइट आंसर हो जाएगा। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना। अच्छा, अब लेकिन मान लेते हैं कि यहां पर 1930 भी है, तो 1930 में आप लोग यहां पर जानते हैं दांडी मार्च स्टार्ट हुआ था, दांडी मार्च स्टार्ट हुआ था। और ये कब से स्टार्ट हुआ था, ये हुआ था 12 मार्च 1930 से लेकर, और ये कब चला था, ये चला था 6 अप्रैल 1930 को, 1930 को। क्या किया गया था यहाँ पर, जो नमक कानून था उसको क्या कर दिया गया, उसको तोड़ दिया गया। यहाँ पर इस पॉइंट को भी आप लोग को ध्यान रखना होगा। 1931 में मैंने आपको बताया यहाँ पर कराची अधिवेशन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। लेकिन इस कराची अधिवेशन से पहले एक इंपॉर्टेंट बात और है यहाँ पर, वो ये कि दिल्ली समझौता हुआ था। क्या हुआ था, दिल्ली समझौता हुआ था। और दिल्ली समझौता कब हुआ था, यह भी 1931 में ही हुआ था, 1931 में ही हुआ था। और ध्यान रखिएगा कि इस दिल्ली समझौते को हम गांधी इरविन समझौते के नाम से भी जानते हैं, गांधी इरविन समझौते के नाम से भी जानते हैं। अगर मान लो कि आपसे एग्जाम में यह प्रश्न पूछा जाए कि भैया इनको इनके ऑर्डर में लगाओ, इनको इनके ऑर्डर में लगाओ, तो बेटा ध्यान रखना सबसे पहले क्या हुआ है, दांडी मार्च। दांडी मार्च के बाद में यहां पर क्या हुआ है, तो आप लोग को आंसर देना है दिल्ली समझौता। और दिल्ली समझौता के बाद में क्या हुआ है, भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव को फांसी कब हुई थी, 23 मार्च 1931 को। और इस जो भगत सिंह और राजगुरु सुखदेव को फांसी हुई, उसके बाद में क्या हुआ था? कराची का अधिवेशन कब हुआ था? 1931 में, 1931 में। इस बात को भी आप लोग यहाँ पर ध्यान रखना, इस बात की भी आपको जानकारी जो है वो यहाँ पर होना चाहिए, ठीक है। क्लियर है बात या नहीं, जल्दी से मुझे बताओ। यहाँ तक की पॉइंट क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं है। 1944 की बेटा जब यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर स्पेशली एक प्लान आया था जिसको क्या बोलते हैं, जिसको बॉम्बे प्लान कहा जाता है। क्या कहते हैं? बॉम्बे प्लान कहा जाता है। अब आप लोगों से मेरा एक क्वेश्चन है सिंपल सा कि ये जो बॉम्बे प्लान है ये किस चीज से संबंधित है, ये कमेंट करके आप मुझे आंसर दे दो फटाफट से, अच्छे बच्चों की तरह, अच्छे बच्चों की तरह इससे भी संबंधित आप लोग मुझे यहां पर आंसर दे दीजिए फटाफट से, क्विकली, जल्दी से। गांधी जी कूटनीति के बहुत धनी व्यक्ति थे। पुष्पेंद्र, इसको ऐसे बोल सकते हो आप, कूटनीति तो नहीं, लेकिन हाँ उनकी जो नीति थी वो नीति आप ऐसे बता सकते हो कि उनकी नीति जो थी वो थी संघर्ष, फिर उसके बाद में विराम, फिर उसके बाद में क्या, संघर्ष। इस नीति को फॉलो करते थे, ठीक है, इस नीति को फॉलो करते थे। ठीक है, क्लियर है। अच्छा, वो मतलब मैं आपको बस थोड़ा सा आइडिया दे दूं क्योंकि ये मेरा सब्जेक्ट तो है नहीं, ठीक है, मैं ये तो इकोनॉमी का सब्जेक्ट है। तो बॉम्बे प्लान जो था उसको 1944 में बम्बई के 8 उद्योगपति जो थे, इंडस्ट्रियलिस्ट जो थे, उनके द्वारा उसको स्टार्ट किया गया था। और उसके बाद में हम लोग देखते हैं कि प्लान बनना स्टार्ट हुए और 1951 में पहला 5 ईयर प्लान जो था वो यहाँ पर क्या कर दिया गया, उनको यहाँ पर जारी कर दिया गया था। इस बात को आप लोग यहाँ पर ध्यान रखना, इस बात की आपको जानकारी जो है वो होना चाहिए। हाँ, अर्थव्यवस्था के विकास से संबंधित है, ये बात बिल्कुल सही है, इस बात को मैं <coughs> जान लेता हूं, स्वीकार कर लेता हूं। चलें आगे, नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लें, नेक्स्ट पॉइंट को डिस्कस कर लें। यहां पर आओ जरा मेरे साथ, ठीक है। बौद्ध धर्म को ग्रहण करने वाली प्रथम महिला थी, ले भाई, सिंपल प्रश्न है, आसान है, कोई दिक्कत तो नहीं, कोई प्रॉब्लम तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं। जल्दी से मुझे बता दो, फटाफट से मुझे बता दो, आप तो ऑलराउंडर हैं। <laughs> ले हे अथर्वी, इसी में राउरकेला उड़ीसा भिलाई छत्तीसगढ़ वाले प्लान आए। जो राउरकेला उड़ीसा और वो प्लान जो है, तुम भी मतलब कहाँ का कहाँ जोड़ देती हो, हैं? कहीं का ईंट कहीं का रोरा, कुछ भी मतलब चल रहा है यहाँ पर। ऐसा नहीं है मैं यहाँ इकोनॉमी पढ़ा सकता हूँ पूरी अभी, ऐसे नहीं चलेगा। इतिहास तो ठीक है, पॉलिटी, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, बचने का नहीं है कुछ भी मुझसे, ध्यान रखना इस बात का बेटा, ध्यान रखना। जब भी हम लोग बात करते हैं यहाँ पर फाइव ईयर प्लान की, अब चलो थोड़ी सी इकोनॉमी पढ़ ले तो थोड़ी सी दो मिनट के लिए पढ़ लो, कोई दिक्कत नहीं है। उन्नीस सौ इक्यावन से लेके उन्नीस सौ छप्पन तक, 1956 तक पहली पंचवर्षीय योजना लेके आते हैं। और पहली पंचवर्षीय योजना जो थी हम कहां से लेके आए थे, ये लेके आए थे रशिया से। दूसरी जो थी वो थी उन्नीस सौ छप्पन से लेकर उन्नीस सौ इकसठ, 1961, इस बात को आप लोग ध्यान रखना। और तीसरी जो आई यहां पर वो थी 1961 से लेकर 1966, ये बात आप लोग को ध्यान रखना है। अब अगर मैं मान लीजिए आपसे यहां पर पूछूं, अगर मैं आप लोगों से यहां पर जानना चाहूं कि किसी मनुष्य की बेसिक नीड क्या होती है, किसी मनुष्य की बेसिक नीड यहां पर क्या होती है, तो आप क्या बताओगे? तो आप लोग यहां पर ध्यान रखना, किसी मनुष्य की बेसिक नीड क्या होती है, रोटी, और रोटी के बाद में क्या चाहिए उसको, कपड़ा, और कपड़े के बाद में क्या चाहिए उसको, मकान। यस और नो, जल्दी से मुझे बताओ, ये बेसिक नीड होती है। तो जब हम फाइव ईयर प्लान की बात करते हैं, सबसे पहले किस पर फोकस किया गया? सबसे पहले फोकस किया गया एग्रीकल्चर पर। किस पर? एग्रीकल्चर पर, क्योंकि भैया देश विभाजन का दंश झेल रहा था, लोगों के पास ना रहने को घर था ना खाने को खाना था। वो भयावह रात जो थी ना भाई साहब, कई सालों तक लोगों का दंश जो है वो उसका डसता रहा, जहर जो था वो उनके बीच में फैलता रहा। और इतने बुरे हालात थे कि जब भारत से ट्रेन जा रही है पाकिस्तान तो बैठते लोग थे और पहुंचती लाशें थीं, और जब पाकिस्तान से कोई ट्रेन यहां भारत आ रही है तो बैठते लोग थे और पहुंचती केवल क्या थी, लाशें थी। उस टाइम पर, उस समय पर यहां पर भारत में क्या लाया गया, फाइव ईयर प्लान लाया गया, एग्रीकल्चर, सबसे पहले कृषि पर ध्यान दिया गया। अब जो सबसे पहली बात, रोटी जो थी वो तो यहां पर क्या हो गई थी, बन गई थी, रोटी तो क्या हो गई थी, बन गई थी। अब क्या बनना था, कपड़ा, और कपड़ा कहां बनता है, इंडस्ट्री में, यानी कि दूसरी जो थी उस पर क्या दिया गया, दूसरी पर ध्यान दिया गया यहां पर इंडस्ट्रीज पर, यानी कि उद्योगों पर ध्यान दिया गया। यह बात भी आप लोग को यहां पर पता होना चाहिए, इस बात की भी आपको जानकारी होनी चाहिए। उसके बाद हम लोग बात करें यहां पर तीसरे वाले में, तो तीसरा जो था इसमें एग्रीकल्चर और उसके साथ साथ में इंडस्ट्री दोनों पर फोकस किया, और यह प्लान बुरी तरीके से क्या हो गया, फेल हो गया था, बुरी तरीके से फेल हुआ। इस बात की भी आपको जानकारी यहां पर होना चाहिए, इस बात को भी आपको यहां पर ध्यान रखना होगा, क्योंकि महत्वपूर्ण बातें हैं, इंपॉर्टेंट बातें हैं, एग्जाम में आपसे पूछी जा सकती हैं। ठीक है, अब आते हैं कि भाई जो तुम बता रही थी मुझे सेकंड फाइव ईयर प्लान में ही, द्वितीय पंचवर्षीय योजना में ही ये जो बड़े-बड़े स्टील प्लांट थे इनका निर्माण किया गया था। और वो मैं आपको बताता हूं, वो मैं आपको बताता हूं, सुनो जरा। अगर मान लीजिए, अगर मैं आपसे बात करूं यहां पर भीरू, हाँ ये ठीक है, भीरू राज दुबे, ये नाम भीरू राज दुबे, तुमने पहली बार सुना होगा इस नाम को, लेकिन आज जब जान जाओगे तो पता चल जाएगा। भी से क्या हो जाएगा? भी से हो जाएगा भिलाई, ये रसिया के सहयोग से बनाया गया। राउरकेला उड़ीसा, राउरकेला उड़ीसा, इसको जर्मनी के सहयोग से बनाया गया। और इसके साथ साथ में दुर्गापुर, दुर्गापुर कहां पर है? वेस्ट बंगाल में, इसको ब्रिटेन के सहयोग से बनाया गया। इस बात की भी तुमको जानकारी जो है वो होनी चाहिए, ये भी आपको पता होना चाहिए। समझ गए बात को? क्लियर है? ऐसे आपको चीजों को कवर करना होगा भाई। जीएस का सिलेबस है ये, जीएस का सिलेबस है, समझ पड़ेगी कि नहीं? अरे इतना काहे लिखना है भाई अथर्वी, ये लो, इतना लिखना क्यों है, ये है तो सामने। दुबे जी को याद कर लो। <coughs> डीआरडीओ, डीआरडीओ की स्थापना 1951 में हुई थी, 1958 में। ये भी ट्रिक है, डीआरडीओ 1959 और इसरो 1969, इसको ऐसे याद कर लो, लो एक इसमें बढ़ा लो, एक इसमें बढ़ा लो, लो ये हो गया आपका डीआरडीओ और ये हो गया आपका इसरो। लो बताओ, अरे भाई मैंने क्या बोला था, मैंने क्या बोला था, एकम एवं अद्वितीयम, एकम एवं <laughs> अद्वितीयम, कुछ भी आ जाओ भाई, कहीं भी आ जाओ। चलो खैर इनको जाने देते हैं, हम अपना काम से काम रखेंगे यार, अपन को क्या करना है, क्यों, सही है कि नहीं? इधर आ जाओ जरा। बौद्ध धर्म को ग्रहण करने वाली प्रथम महिला कौन थी? बौद्ध धर्म को ग्रहण करने वाली प्रथम महिला कौन थी, इस बात को भी आप लोग को यहाँ पर क्या रखना होगा, ध्यान रखना होगा। बौद्ध धर्म की बात कर ले बच्चों तो बौद्ध धर्म जो था स्पेशली गौतम बुद्ध के द्वारा लाया गया। अच्छा, संघमित्रा की बात कर लें और इसके साथ साथ में गौतमी की बात कर लें, यशोधरा की बात कर लें और महामाया की बात कर लें। बताओ जरा इसमें से फटाफट से क्या इसका राइट आंसर हो जाएगा, एग्जैक्ट आंसर यहां पर क्या होगा? ठीक है, आंसर देना सारे लोग, बहुत बढ़िया, वेल डन। तो करेक्ट आंसर बेटा यहाँ पर क्या हो जाएगा, वो जगह यहाँ पर गौ... <coughs> गौतमी जो है वो क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलो अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं। नेक्स्ट प्रश्न को हम लोग यहां पर देखेंगे। आंसर दे दो फटाफट से, जल्दी से बोल दो क्विकली। संघमित्रा अशोक की बेटी थी। जी हाँ पुष्पेंद्र, बिल्कुल सही बात है, आपका जो जवाब है ये बिल्कुल लाजमी है, बिल्कुल परफेक्ट है, कोई दिक्कत इसमें नहीं है।
यार थोड़ा ना इसको ठीक कर लेना, ये महमूद सृजनवी नहीं है, ये गजनवी है। ना आई ऐसे ही ना अर्थ का अनर्थ जो है वो ऐसे ही होता है, अर्थ का अनर्थ जो है वो ये ऐसे ही होता है। ये महमूद गजनवी जो था ये सृजन करने वाला नहीं था, ये विध्वंसक था भाई। ये क्या था? ये विध्वंसक था। इसको क्या कहा जाता है? इसको मूर्ति भंजक कहा जाता है। क्या कहते हैं इसको? मूर्ति भंजक कहा जाता है। जितने भी इसने आक्रमण किए, जितनी मूर्तियां थी उन सबको क्या कर दिया? उन सबको यहां पर तोड़ दिया था। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना, इस बात की आपको जानकारी जो है वो होना चाहिए। ठीक है बेटा, तो निम्नलिखित में किसने अपने आप को खलीफा घोषित किया था? Alauddin Khilji. B will be the right answer. B यहां पर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा। इस बात को आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना होगा। ठीक है, इस बात का आप लोग को यहां पर ध्यान रखना होगा, ये बात की आपको जानकारी जो है वो होना चाहिए। ठीक है, उसके बाद में, उसके बाद में जो दूसरा यहां पर शासक हुआ उसका नाम क्या था? उसका नाम था यहां पर मुबारक शाह खिलजी। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना, लेकिन एग्जैक्ट आंसर यहां पर क्या होना चाहिए? वो होना चाहिए अलाउद्दीन खिलजी। इस बात को आप लोग यहां पर ध्यान रखना। B will be the right answer, B यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। सर बताएं कि एचपीएससी में यूपीआरओ दोनों में से कौन सा पेपर देना चाहिए जब एक साथ हो रहा हो? सबसे पहले तो रत्ना तुम मुझे ये बताओ कि तुम हो कहां से, यूपीआरओ से हो या एचपीएससी से हो? इसका जवाब दो पहले, फिर हम आगे चलेंगे। पहले इसका आंसर दो मुझे। फटाफट से बोलो जल्दी से, अच्छे बच्चों की तरह। कहीं नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं कंचन, होता रहता है गलत तो। यूपी से है ना आप, तो अगर यूपी से है तो मुझे ऐसा लगता है कि रत्ना आपको, आपको यूपी आरओ आरओ देना चाहिए, वो ज़रूरी है, वो इंपॉर्टेंट है। ठीक है, फिर आप एचपीएससी को स्किप कर सकते हैं। ठीक है, चलो ठीक है बच्चों, तो आज का सेशन, आज का सफ़र मैं रोकूंगा यहीं। ठीक है, आ, एक इम्पोर्टेंट थोड़ा सा जिसमें तैयारी अच्छी है उसमें दो कोई पूछने वाली बात है, अपनी मति का प्रयोग बेहतर है। तुमसे किसने पूछा? तुम अपना काजल तुमसे पूछा था, ऐसा नहीं करते ना, जब जहां पर आपको बोलने की जरूरत हो वहीं बोलना चाहिए, अदरवाइज खामोश रहना बेहतर है। तुमसे भी तो नहीं पूछा, तुम क्यों बोल रही हो? नहीं, गलत बात है, ये गलत बात है।
ठीक है, क्लियर है? चलिए बच्चों, तो इसी बात के साथ में मैं लेता हूं विदा। अब हम लोग बात करेंगे, अगर आप लोग मेरे साथ जुड़ना चाहते हैं तो जुड़ सकते हैं, आपके पास में मौका है। उत्तर प्रदेश के लिए आपके पास में लक्ष्य बैच है और इसके साथ साथ में हरियाणा के लिए कुरुक्षेत्र बैच है। अपने आप को एनरोल करें, जरूर जुड़कर एक बार देखें। हेलो सर, साठ दिन की स्ट्रेटेजी बताइए। यहां तो नहीं बता पाएंगे शिवम, कोई सेशन लेंगे उसमें चर्चा करेंगे। ठीक है, क्लियर है? इतना जल्दी क्लास ओवर क्यों, तुमको नहीं लग रहा है क्या? लग नहीं रहा है तुमको? देखो बच्चों, गूगल है अपना, गूगल पर जाना है आपको, यहाँ पर टाइप करना है adda247, इस पर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको ऑल कोर्सेज, ऑल कोर्सेज पर जाने के बाद, ऑल कोर्सेज पर जाने के बाद आपको जाना है यहाँ पर यूपीएससी पे। और जैसे ही आप यहाँ पर यूपीएससी पे पहुँचोगे तो स्टेट PCS के बैचेस जो हैं वो आपके सामने यहाँ पर ओपन हो जाएंगे। ठीक है, तो इन सारे बैचेस में आप लोग, आप जिस स्टेट से हैं उन बैचों को आप पसंद करें, जैसे कि यूपीपीएससी, आरओ आरओ, HPSC, है ना। यहाँ पर व्यू ऑल कर लेना। जैसे ही आप व्यू ऑल करोगे तो ये सारे बैचेस आपके सामने ओपन हो जाएंगे। ठीक है, एग्जाम्पल के लिए मैं आपको बता देता हूं, जैसे मान लीजिए कि आप लोग मेरे साथ कुरुक्षेत्र बैच में जुड़ना चाहते हैं, जो आज से नया फाउंडेशन बैच स्टार्ट हुआ है, ठीक है, <coughs> तो आप क्या करोगे, बाय now पे जाओगे और बाय now पे जाने के बाद में आपको यहाँ पर एक कूपन कोड जो है मैं बता देता हूं, जिसका नंबर है वाई फाइव एट फोर, हाँ ठीक है, वाई उसके बाद में पाँच, उसके बाद में आठ, उसके बाद में यहाँ पर चार। जैसे ही आप इसको अप्लाई करोगे तो आपके पास डिस्काउंट जो है वो पहुंच जाएगा। कंटिन्यू करना और कंटिन्यू करोगे, अच्छा कंटिन्यू हुआ था क्या, अभी रुको जरा, रुको जरा, सब्र करो। हम्म, वाई फाइव एट फोर इसको करना है अप्लाई। अप्लाई करोगे तो बैच आपके लगभग अठारह सौ उनतालीस के आसपास, ऐप से परचेज करोगे तो लगभग साढ़े सत्रह सौ के आसपास का बैच जो है वो आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है बच्चों, तो एक इंपॉर्टेंट सर History को छोड़ के आज सुबह से कोई क्लास हुई थी क्या? नहीं सबा, इस बात की तो मुझे जानकारी है नहीं है। ठीक है, करंट अफेयर हुई होगी, हाँ ठीक है, ठीक है बच्चा, तो मैं लेता हूं यहां पर विदा। Thank you so much for your love and support. हाँ, जुड़ना चाहते हैं तो आप लोग जुड़ सकते हैं, कोई डाउट है, कोई क्वेरी है तो आप लोग मुझे टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हैं, टेलीग्राम पर जुड़ सकते हैं। दीपेश सर को सर्च करने के बाद आप उस पर मैसेज भी कर सकते हैं, समय रहते ही आपको रिप्लाई कर दिया जाएगा। ठीक है, चलिए, thank you so much. Bharat माता की जय।